ओम शांति। शिव बाबा को इस सृष्टि का परिवर्तन करना है, इसलिए उन्होंने आह्वान किया कि हे ब्रह्मावत्सो, 108 रतन ऐसे तैयार हो जाओ जो व्यर्थ और निगेटिव से बिल्कुल ही पूरी तरह मुक्त हो जाएं, क्योंकि ये व्यर्थ और निगेटिव ही डबल लाइट फरिश्ता नहीं बनने देता। व्यर्थ और निगेटिव के वाइब्रेशंस सृष्टि की स्थापना में बहुत बड़ी बाधा पैदा करते हैं। मैं यहाँ उन लोगों को भी कहना चाहता हूँ जो व्हाट्सएप पर, स्टेटस पर, फेसबुक पर ज़्यादा रहते हैं। उनके मन में तो व्यर्थ संकल्प चलेंगे ही बहुत सारे, जो देखेंगे उसके बारे में चिंतन चलेगा। तो ये व्यर्थ संकल्प इस महान यज्ञ के लिए स्थापना के अर्थ जो भगवान ने स्थापित किया है ज्ञान योग का यज्ञ, उसमें बाधक बनते हैं। अब जो व्यक्ति रात को देर तक फोन पर रहेगा, सवेरे उठेगा नहीं, 8 बजे उठ रहे हैं, तो यज्ञ इससे कमजोर बनता है। इसलिए हम एक संकल्प करें कि मुझे व्यर्थ और निगेटिव से मुक्त होना है, क्योंकि हम विश्व कल्याणकारी हैं। हमें जग का कल्याण करना है और वो होगा हमारी फरिश्ते स्वरूप की स्थिति के द्वारा। जैसे बाबा ने कहा कि ब्रह्मा बाप सबसे पहले फरिश्ता क्यों बने? कोई बोझ नहीं था। जा रहे थे तो ये भी नहीं संकल्प था कि यज्ञ कैसे चलेगा पीछे। देखिए बहुत बड़ी चीज है। ऐसी डिटैच स्थिति, ऐसा गहरा संन्यास एक महान तपस्वी के जीवन में ही हो सकता है। ये नहीं सोचा इसको ये डायरेक्शन दे के जाऊं, इसको ये बता के जाऊं, कुछ नहीं। डिटैच माना डिटैच पूरी तरह से, कहीं भी बंधन नहीं, कहीं भी अटैच नहीं। हमें भी ऐसे ही डबल लाइट फरिश्ते बनना है। अब देखिए कितने काम होते हैं। आज किसी को कह दिया जाए कि तुम्हें शरीर छोड़ना है तो वो क्या कहेगा, घर हो आऊँ पहले, बच्चों को काम धाम समझाऊं, बैंक अकाउंट को क्लियर कर जाऊं, बच्चों में बंटवारा कराऊं और लोगों से मिल जुलाऊं।
अनेक विचार मनुष्य को चलेंगे, काम की ओर दृष्टि जाएगी, ये काम मेरे बिना कैसे होगा। कईयों को तो ये भी होता है, मैंने इतना बड़ा कारोबार खड़ा किया वो तो सब नष्ट हो जाएगा, ये भी संकल्प होता है। ये संकल्प मनुष्य को बांधते हैं, उसको उड़ने नहीं देते हैं। हम चिंतन कर लें, सदा तो कोई संसार में है ही नहीं। किसी की अल्प आयु में ही मृत्यु हो जाती है, किसी की मध्यम आयु में, किसी की अंत में। कोई बहुत सजा भोग कर जाते हैं, कष्ट पाकर फिर देह से न्यारे होते हैं। लेकिन हमें ऐसा डबल लाइट बनना है कि महसूस हो कोई भी बोझ हमारे सिर पर नहीं है, क्योंकि कोई भी संकल्प होंगे, कोई बोझ होगा, कोई चिंता होगी, तो वो चीजें आत्मा को बांध लेंगी अंत में, उसे मुक्त नहीं होने देंगी, वो शरीर से मुक्त ही नहीं हो पाएंगे। इसलिए डबल लाइट फ़रिश्ता बनना है तो तैयार करें अपने को, सब कुछ छोड़ना है, सब कुछ छोड़कर घर वापस चलना है। जो ऐसा अभ्यास यहाँ बहुत करेंगे वो फरिश्ते बन जाएंगे और उनके द्वारा संसार में बड़े-बड़े काम होंगे। फरिश्तों के द्वारा ही बाबा अनेक धर्मों की आत्माओं को संदेश भी दिलाएंगे, उन्हें समीप लाएंगे बाबा के। ये कार्य होने वाला है। तो हम चेक कर लें, कहीं हमने अपने को बांधा हुआ तो नहीं है, कोई बंधन हमें नीचे तो नहीं खींच रहे हैं। बहुत लोग आते हैं हमारा योग नहीं लगता, क्योंकि बंधन है, बंधनों में बंधे हुए हैं, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अटैचमेंट है, उसमें रुके हुए हैं, तो आत्मा उड़ नहीं पाती है। तो चले हम चिंतन करें गहराई से कि मुझे डबल लाइट बनना है, बेफिक्र बादशाह बनना है। जब भगवान स्वयं कह रहा है चिंताएं और फिक्र सारे मुझे दे दो, तो हम क्यों रखें। सोचेंगे इस तरह, अपने से बातें करेंगे। जब सर्वशक्तिवान वो जो हमें बहुत प्यार करता है, वो हमें बोझ युक्त नहीं देखना चाहता, वो चाहता है मेरे बच्चे बिल्कुल हल्के बेफिक्र बादशाह रहकर उड़ते रहें, इस विश्व का कल्याण करते रहें। तो हम बंधनों से स्वयं को मुक्त कर दें। हमें विजयी रतन बनना है, निगेटिव और व्यर्थ से मुक्त। एक देख लें कहीं अटैचमेंट और ये सब बातें जो हमने की, मेरा मेरा, बंधन, दबाव, ये हमारे सिर पर तो नहीं है, ये हमारे ब्रेन में गड़बड़ तो नहीं कर रहे हैं। दबाव है संसार में बहुत कुछ, लेकिन हम दबाव से मुक्त डबल लाइट भी तो रह सकते हैं। हम खुशियों के झूले में भी तो झूल सकते हैं। ये भी किया जा सकता है। तो व्यर्थ और निगेटिव पे ध्यान दें। हमारे अंदर क्या निगेटिव सोचने की आदत है? इससे पहले क्या हमारे अंदर ज़्यादा सोचने की आदत है? ज़्यादा सोचना जीवन के लिए बहुत खतरनाक होता है। चाहे आप लौकिक दुनिया में हैं, स्टूडेंट हैं, बिजनेसमैन हैं, नेता हैं, बहुत ज़्यादा सोचने से आपकी सूक्ष्म शक्तियाँ नष्ट होती हैं और सूक्ष्म शक्तियाँ जब नष्ट हो जाती हैं तो हर कार्यों में बाधा पड़ती है। हम जो दूसरों को मदद भी करना चाहते हैं नहीं कर पाते, क्योंकि निगेटिव वाइब्रेशन, हमारी निगेटिव वृत्ति इस मार्ग में दीवार का काम करती है। इसलिए एक तो हम अपने निगेटिविटी को चेक करें। बहुत लोग अच्छे अच्छे कंपटीशन देते हैं हायर नौकरियों के लिए, पूछते हैं, हमें बहुत डाउट रहता है, पता नहीं हमारा सिलेक्शन होगा या नहीं, पता नहीं जो हम तैयारी कर रहे हैं वो क्वेश्चंस आएंगे या नहीं, पता नहीं क्या होगा, डाउट बना रहता है। तो कभी निराश होते हैं, बहुत सोचते सोचते कभी नींद नहीं आती, परेशानियां बढ़ जाती हैं। इससे तो कुछ मिलेगा नहीं। हम आपको बहुत बार कह आए हैं, हमारे हर संकल्प से एनर्जी जनरेट होती है, एनर्जी पैदा होती है। निगेटिव संकल्पों से निगेटिव एनर्जी, पॉजिटिव संकल्पों से पॉजिटिव एनर्जी वो प्रकृति में जाती है, रिएक्शन होता है और वही चीज़ें वापस आती हैं। कई लोग तो इंटरव्यू देने जाते हैं, पहले से ही सोच के जाते हैं, सिफारिश का ज़माना है, हमारे पास तो पैसे भी नहीं है, हमारा सिलेक्शन तो होगा ही नहीं। तो यही हो जाता है, फिर शिकायत करेंगे, देखा पैसे वाले जीत गए। नहीं, हमारा सिलेक्शन होगा ही, हम सफल होंगे, हम विजयी होंगे। ये संकल्प दृढ़तापूर्वक उठते ही तीन चार पांच बार किया करें तो हमारे संकल्पों में बहुत बड़ी ताकत होती है। तो निगेटिव संकल्प निगेटिव एनर्जी पैदा करेंगे, जो बाधक बनेगी हमारी सफलता के मार्ग में, और पॉजिटिव वाइब्रेशंस पॉजिटिव अच्छी एनर्जी पैदा करेंगे, जो हमें सफलता के मार्ग पे ले चलेगी, जो हमें हमारी मंजिल की ओर ले चलेगी, सभी बाधाओं को दूर करेगी। व्यर्थ, व्यर्थ का विस्तार तो बहुत बड़ा है। हम अपने व्यर्थ को चेक करके उसे ठीक कर सकते हैं।
किस तरह का व्यर्थ हमारे अंदर चल रहा है। आजकल ये एक बहुत बड़ी समस्या हो गई है कि लोगों के मन में इतना व्यर्थ चलता है कि उन्हें ये भी नहीं पता चलता कि तुम सोच क्या रहे हो, क्यों सोच रहे हो, निगेटिव हो या पॉजिटिव हो, एकदम उसके अधीन हो जाते हैं। हमें अधीन नहीं होना है। एक बुद्धिमान ज्ञानी व्यक्ति को अपने व्यर्थ संकल्पों का, निगेटिव संकल्पों का आभास होना चाहिए, ज्ञान होना चाहिए और ईश्वरीय महावाक्यों को यूज करके हम उन व्यर्थ संकल्पों से स्वयं को मुक्त करने का पावरफुल संकल्प करें, तब हम विजयमाला में आ सकेंगे। बाबा के यही महावाक्य हैं, जो व्यर्थ को अवॉइड करेंगे अवार्ड तो उनको ही मिलेगा, और अवार्ड है विजयमाला के अनमोल मण के बनना। ओम शांति।